Assalamu alaikum and good evening everyone. Welcome to HADAF MDCAT 2023 early prep session. So according to SOS, today is our biology lecture about sports and movement. So so, आज का लेक्चर बहुत इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आज हम थ्री डी विजुअलाइजेशन, एनिमेशन और diagrammatically and by the using of very easy mnemonics और इंटरेस्टिंग निमोनिक्स के साथ हम ये लेक्चर कवर करने वाले हैं और I hope आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगी और आपका ये टॉपिक आपके फिंगर टिप्स पर होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल जो HADAF session पर न्यू आए हैं तो उन्हें मैं बता दूं कि हमारा HADAF session चल रहा है MDCAT 2023 की प्रिपरेशन के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। बस आपको इस channel को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको हर नोटिफिकेशन टाइम पर मिले। और अगर आप हमारे डाउट सॉल्विंग ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म को फिल करें, आपको discussion group में ऐड कर दिया जाएगा। सो, देखते हैं आज हमने कौन कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं। सो Supports and Movement जो हमारा चैप्टर है इसमें मेनली टू पार्ट्स हैं इसके, skeletal system and muscular system. ठीक है। सो आज हम स्केलेटल सिस्टम कवर करने वाले हैं, मस्कुलर सिस्टम हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। सो आज हमने क्या क्या करना है, cartilage, bone, human skeleton, joints and disorders of bones. ठीक है। So first of all what is locomotion and movement. सबसे पहले हम देखते हैं लोकोमोशन और मूवमेंट में क्या फ़र्क है। So what is movement. Movement को अगर हम डिफाइन करें, चेंज इन पोस्चर, इसका क्या मतलब होता है? मींस के आप, आप अपने मींस के पोस्चर शेप में चेंज लाएं, अपने बैठने के स्टाइल, मतलब जैसे आप हैं उस स्टाइल में चेंज लाएं। जैसे आप हैंड अगर रेज कर रहे हैं या हैंड अपना डाउन कर रहे हैं या आप अपना हाथ हिला रहे हैं, पाँव हिला रहे हैं, तो ये सब आप मूवमेंट कर रहे हैं। बट लोकोमोशन क्या होता है? लोकोमोशन के लाजम, लिए लाजमी है चेंज इन लोकेशन, यानी लोकोमोशन के लिए लाजमी है कि आप अपनी लोकेशन चेंज करें, आप एक जगह से दूसरी जगह अपना डिस्टेंस कवर करें और आप अपनी जो है पोजीशन एक जगह से उठकर दूसरी जगह जाएं। जब आप डिस्टेंस कवर करेंगे, लोकेशन अपनी चेंज करेंगे, तो फिर वो मूवमेंट लोकोमोशन कहलाएगी। ठीक है। सो ये दोनों में डिफरेंस है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि क्या हर मूवमेंट लोकोमोशन होती है, तो आंसर है नो, क्योंकि मूवमेंट तो एक ही जगह पर रहकर भी की जा सकती है, तो इसलिए लोकोमोशन के लिए तो डिस्टेंस का कवर करना लाजमी है। लेकिन क्या हर लोकोमोशन मूवमेंट हो सकती है, तो इसका आंसर है यस, क्योंकि जब आप लोकोमोशन करेंगे तो मूवमेंट भी ऑब्वियसली सी बात है कि हो रही होगी। सो, अब हम अपने जो मेन टॉपिक है उसकी तरफ आते हैं, cartilage. So what is a cartilage? Cartilage is a type of connective tissue. Cartilage connective tissue की टाइप है। अब जब कनेक्टिव टिश्यू की बात हुई है तो मैं आपको कनेक्टिव टिश्यू के बारे में बता दूं इसके कनेक्टिव टिश्यू क्या होता है। अच्छा, जो हमारी ह्यूमन बॉडी है ये बहुत से टिश्यू से मिलकर बनी हुई है। इसके अंदर अप्रोक्सीमेटली फोर टाइप्स ऑफ टिश्यूज पाए जाते हैं। पहला है connective tissue, second one is nervous tissue, ये नर्वस टिश्यू होना है, Second one is nervous tissue, third one nervous tissue, third one is muscular tissue and the fourth one is epithelial tissue, ठीक है। और अब इन सारे जो उनसे टिश्यूज़ हैं फोर टाइप में से, इसमें से सबसे अबंडेंट टिश्यूज़ कौन से हैं? Connective tissue, most abundant tissues है। और कनेक्टिव टिश्यूज़ की अगर बात की जाए तो कार्टिलेज होता है इसकी एग्जांपल, ठीक है, कार्टिलेज हो गया। उसके अलावा जो हमारे बोन्स हैं वो हो गई, लिगामेंट्स हो गए, उसके अलावा टेंडन्स हो गए, उसके अलावा ब्लड हो गया, हमारा जो ब्लड है वो भी कनेक्टिव टिश्यू की ही टाइप है। सो, ये इधर मैंने आपको एग्जांपल्स दे दी हैं कि हमारे कनेक्टिव टिश्यू की कौन कौन सी टाइप्स हैं, ठीक है। सो, अब हम नेक्स्ट, सो कार्टिलेज क्या है? कार्टिलेज जो है सॉफ्ट होता है बोन की निस्बत, बोन हार्ड होती है लेकिन कार्टिलेज सॉफ्ट होता है बोन की निस्बत, ठीक है। क्यों सॉफ्ट होता है? क्योंकि जो उनसे हमारी बोन्स होती है उसके अंदर मिनरल की डिपोजिशन होती है, लेकिन कार्टिलेज के अंदर मिनरल्स की डिपोजिशन नहीं होती। मीन्स के कार्टिलेज के अंदर no deposition of minerals, minerals की डेपोजिशन नहीं होती, डेपोजिशन ऑफ मिनरल्स, ठीक है। अब अगर इसके मैट्रिक्स की बात कर ली जाए तो इसका जो मैट्रिक्स है इज़ फ्लेक्सिबल, इसका जो मैट्रिक्स है वो बोन की निस्बत फ्लेक्सिबल होता है और इलास्टिक होता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोलेजन फाइबर्स होते हैं, उसके अलावा इलास्टिक फाइबर्स, कोलेजन फाइबर्स और इलास्टिक फाइबर से इसका मैट्रिक्स बना होता है कार्टिलेज का। कोलेजन क्या है? Collagen is a type of protein. Collagen जो है प्रोटीन की टाइप है जो कि मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन है हमारी बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में most abundant type of protein कौन सी है? कोलेजन, ठीक है। Most abundant type of protein है हमारी बॉडी में। उसके अलावा अब नेक्स्ट बात की जाए, नो ब्लड वेसल्स, कार्टिलेज में कोई ब्लड वेसल्स प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है, एब्सेंट होती है। इसी वजह से ये क्या होता है, एवेस्कुलर इसको कहा जा सकता है। उसके अलावा इसे ए न्यूरल भी कहा जा सकता है। ए न्यूरल का क्या मतलब है? इसके अंदर कोई नर्व्स भी प्रेजेंट नहीं होती। और नेक्स्ट पॉइंट है ट्रांसपोर्टेशन थ्रू डिफ्यूजन। इसका मतलब यह है क्योंकि इसके अंदर ब्लड वेसल्स एब्सेंट होती हैं कार्टिलेज में, इसलिए इसके अंदर जो भी गैशियस एक्सचेंज होता है वो सिर्फ और सिर्फ simple process, simple process diffusion के तहत होता है। इसके अंदर कोई ब्लड वेसल्स के थ्रू, ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो रहा होता। इसी वजह से इसका जो हीलिंग प्रोसेस, अगर कार्टिलेज कभी डैमेज हो जाए तो उसका हीलिंग प्रोसेस बहुत स्लो होता है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो रहा, सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू प्रोसेस होता है, इसलिए ये बहुत स्लो होता है। और इसका जो मैट्रिक्स होता है ना वो फ्लेक्सिबल होता है। किस वजह से? इसी वजह से क्योंकि इसके अंदर जो है कैविटीज़ प्रेजेंट होती है और इसका जो है इसके अंदर मिनरल्स की डिपोजिशन नहीं होती। अब हम कार्टिलेज का स्ट्रक्चर देखते हैं। जब भी आपने बायो में ज़्यादातर जो है ना स्ट्रक्चरल चीज़ें होती हैं तो उनके लिए आपने जो नोट्स बनाने, जिस तरह आपने याद करना है, आप उनका स्ट्रक्चर बनाएं और उसके साथ ही जो भी उसके स्ट्रक्चर से रिलेटेड एमसीक्यूज़ है उनको लेबल करके उसके साथ ही लिखते रहें, ठीक है। तो अब हम कार्टिलेज का स्ट्रक्चर देखिए, या कोई भी हमारी है बोन होती है या हर चीज़ की एक आउटर कवरिंग होती है, तो इसी तरह कार्टिलेज की भी आउटर कवरिंग होती है। अब ये आउटर कवरिंग किसकी, ये डेंस ये आउटर कवरिंग डेंस फाइबर्स की होती है, ठीक है, डेंस फाइबर की होती है, जिसको क्या कहा जाता है, कनेक्टिव टिश्यू होती है, जिसका नाम क्या होता है, perichondrium. Perichondrium is the outer layer of cartilage. इसके अंदर अब मैट्रिक्स पाया जाता है, ठीक है, मैट्रिक्स होता है सारे के अंदर, ये देखें ये सारा मैट्रिक्स है कार्टिलेज का, ठीक है। अब इस मैट्रिक्स के अंदर कोलेजन फाइबर्स होते हैं और उसके अलावा इलास्टिक फाइबर्स होते हैं। ये मैट्रिक्स किस किस से मिलकर बना होता है, कोलेजन और इलास्टिक फाइबर्स। और इन्हीं फाइबर्स के दरमियान, ठीक है, इन्हीं फाइबर्स के दरमियान जो है स्मॉल कैविटीज़ होती हैं, ठीक है। ये स्मॉल कैविटीज़ होती हैं, जिन ये जो उनसी स्मॉल कैविटीज़, इनको क्या नाम दिया जाता है, लेबल कर लेते हैं। ये जो स्मॉल कैविटीज़ होती हैं इनको कहा जाता है लैकुना। क्या कहा जाता है इन कैविटीज़ को, लैकुना कहा जाता है। और ये क्या है, ये है इलास्टिक फाइबर्स, इलास्टिक फाइबर्स। और ये क्या है, मैट्रिक्स, जो किससे मिलकर बना हुआ होता है, कोलेजन से मेनली, और बीच में ये इलास्टिक फाइबर्स होते हैं, ठीक है। अब जो हमारे पास जो लिविंग सेल्स हैं, जिस तरह बोन्स के लिविंग सेल्स होते हैं, इसी तरह जो हमारा कार्टिलेज है इसके भी लिविंग सेल्स होते हैं, जो कि इन फ्री स्पेसेस में पाए जाते हैं, ठीक है। ये आपने लाजमी याद रखना है कि जो कार्टिलेज के जो सेल्स होते हैं, लिविंग सेल्स होते हैं, वो कहाँ पाए जाते हैं, वो इन फ्री स्पेसेस के बीच में, बिटवीन यानी कि बीच में पाए जाते हैं। और इनका नाम क्या होता है, कॉन्ड्रोसाइट, ठीक है। जहाँ पर भी कॉन्ड्रो का लफ्ज़ आएगा उसका मतलब है कि वो कार्टिलेज से रिलेटेड है। तो इन जो लिविंग सेल्स हैं इनको क्या कहा जाता है, कॉन्ड्रोसाइट्स। और ये किसके दरमियान में प्रेजेंट होते हैं, लैकुना के दरमियान में प्रेजेंट होते हैं। और यही जो लिविंग सेल्स हैं यही ये सारा मैट्रिक्स को सिक्रीट करते हैं। मैट्रिक्स को सिक्रीट करना किसका काम होता है, लिविंग सेल्स का। तो ये हमारे पास कार्टिलेज का स्ट्रक्चर आ गया है, ठीक है। अब हम कार्टिलेज की टाइप्स देखते हैं। सो कार्टिलेज की थ्री टाइप्स होती हैं, ठीक है। कौन कौन सी, hyaline cartilage, fibro cartilage, elastic cartilage. अब ये भी देखें आप, <clears throat> सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हाइलिन कार्टिलेज। हाइलिन कार्टिलेज ज़्यादातर mostly made up of collagen fibres. इसका मतलब यह है कि जो हाइलिन कार्टिलेज है इसके अंदर ज़्यादातर कोलेजन फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और इलास्टिक फाइबर्स कम होते हैं। जो फाइब्रो कार्टिलेज है ये थोड़ा सा रिजिड होता है। फाइब्रो कार्टिलेज रिजिड क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर थिक कोलेजनस फाइबर्स पाए जाते हैं। थिक का मतलब क्या है, मोटे मोटे कोलेजन के फाइबर्स होते हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर थोड़ी रिजिडिटी आ जाती है और ये थोड़ा सा क्या हो जाता है, रिजिड होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है इलास्टिक कार्टिलेज। इलास्टिक नाम से जाहिर कर रहा है कि इसके अंदर इलास्टिसिटी होगी, तो इसके अंदर क्या होता है, contain bundles of collagen and elastic fibres. इसके अंदर इलास्टिक फाइबर्स ज़्यादा होते हैं और किस फॉर्म में होते हैं, बंडल्स की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लंबे लंबे बंडल्स होते हैं इलास्टिक फाइबर्स के, जो कि इसको इलास्टिसिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम कहें कि हाइलिन कार्टिलेज से मोस्ट इंपॉर्टेंट एक एमसीक्यूज है, type of cartilage human body में कौन सी है मोस्ट अबंडेंट, तो वो कौन सी कार्टिलेज है जो कि मोस्ट अबंडेंट है ह्यूमन बॉडी में, तो वो हाइलिन कार्टिलेज है, ठीक है। Hyaline cartilage is the most abundant type of cartilage in human body. अब इनके एग्जांपल्स देख लेते हैं। लॉन्ग बोन्स के एंड पर जो कार्टिलेज प्रेजेंट होता है हाइलिन कार्टिलेज। जो हमारी नोज है उसके अंदर हाइलिन कार्टिलेज। ट्रेकिया और लेरिंग्स, ट्रेकिया लेरिंग्स अब क्या है, ट्रेकिया और लेरिंग्स हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का हिस्सा है, तो इसके अंदर भी कौन सा कार्टिलेज प्रेजेंट होता है? हाइलिन कार्टिलेज, ठीक है। फाइब्रो कार्टिलेज, फाइब्रो कार्टिलेज क्या जो थोड़ा सा रिजिड होता है, तो ये कहाँ पे पाया जाता है? वर्टिब-, इंटरवर्टिब्रल डिस्क, ठीक है। इसके साथ इंटर भी लिखेंगे, इंटरवर्टिब्रल डिस्क, नी ज्वाइंट और जो हमारा जो प्यूबिक सिम्फाइसिस होता है ना, उसके अंदर कौन सा कार्टिलेज पाया जाता है? Fibro cartilage. इलास्टिक कार्टिलेज कहाँ पाया जाता है? देखिए हमारा जो एयर है आउटर या पिना जो है ये कितना इलास्टिक होता है, तो ये किससे मिलकर बना होता है? अ, इलास्टिक कार्टिलेज से, ठीक है। उसके अलावा जो एपिग्लॉटिस, एपिग्लॉटिस क्या है? ये एक लिड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो हमारे ट्रेकिया और एसोफेगस इनके ऊपर मतलब लगा होता है, जो कि इसको कवर करता है। तो ये एपिग्लॉटिस और एयर देखें दोनों ई से आते हैं, तो ये इलास्टिक कार्टिलेज की एग्जांपल्स हैं। Now move towards bone structure and function. अच्छा, अब बोन जिस तरह हमने का-, कार्टिलेज का कहा था कि कार्टिलेज जो है सॉफ्ट होता है as compare to bone, so bone जो है ये हार्ड होती है, हार्ड कनेक्टिव टिश्यू है। अच्छा, ज़्यादातर जो कनेक्टिव टिश्यू है उनका मैट्रिक्स किससे मिलकर बना होता है? कॉलेजन से ही मिलकर बना होता है, ठीक है। और इसका मैट्रिक्स जो है वो, ये मैंने आपको पहले बताया कि इसका मैट्रिक्स हार्डेंड, सख्त हुआ हुआ होता है, ठोस हुआ हुआ होता है, किससे? कैल्शियम और फॉस्फोरस मिनरल्स की डेपोजिशन से। बोन के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस डिपॉजिट होते हैं जो कि हमारी बोन को स्ट्रॉन्ग और हार्ड बना देते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट ये भी हमने पीछे डिस्कस किया है कि ब्लड वेसल्स कार्टिलेज में एब्सेंट होते हैं, लेकिन बोन में ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, मीन्स कि ये वेस्कुलर होती है और इसके अंदर नर्व्स भी प्रेजेंट होती है, इसलिए ये न्यूरल भी होती है, ठीक है। अब इसका जो स्ट्रक्चर है ना, इसको मैंने आपको पहले बताया कि स्ट्रक्चर हम डायग्रामेटिकली ड्रॉ करेंगे और फिर हम उसे सीखेंगे। तो ये आपको इधर दिखाया गया, अब इसको मैं आपको बना के दिखाती हूँ और जैसा मैं बनाऊंगी आपने अपने नोट्स में उसी तरह का ये बनाना है, ठीक है। सो ये देखें, ये हम जो अब डिस्कस करने लगे ना बोन का स्ट्रक्चर, ये समझे आपके जैसे बोन है ना उसको सेंटर में से कट किया तो फिर जो हमारे पास जो बोन है उसका हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करने लगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जैसे कार्टिलेज की आउटर कवरिंग होती है, इसी तरह बोन की भी आउटर कवरिंग होती है। ये देखें, ये हमने एक अच्छी सी बोन बना ली, ये आउटर कवरिंग हो गई, ठीक है। <clears throat> अब ये उसकी एक इनर, इनर लेयर भी होती है, ठीक है। बोन्स की टू लेयर्स होती हैं। ये देखें, आपने भी इसी तरह से बनाना है, ये यहाँ से थोड़ा सा इस तरह से आप बना लें, ठीक है। अब ये देखें, सबसे पहले अगर हम कहें ना इसको आउटर, अगर हम आउटर तौर पर देखें बोन्स को तो उसके कितने पार्ट होते हैं। आउटर तौर पर ना बोन्स के हमने थ्री पार्ट्स बनाए होते हैं, दो पार्ट्स ये कॉर्नर वाले और एक सेंट्रल पार्ट्स। अब ये जो कॉर्नर वाले पार्ट्स होते हैं इनको कहा जाता है एपीफाइसिस। क्या कहा जाता है? एपीफाइसिस। अब ये जो सेंट्रल बोन है इसको कहा जाता है, जो लेंथ ऑफ द बोन है इसको कहा जाता है डायफाइसिस, ठीक है। या फिर इसको हम और क्या कहते हैं, इसको हम शाफ्ट भी कहते हैं, ठीक है। अब जो हमने दो लेयर्स बनाई हैं इनके क्या नाम होते हैं? ये आउटर जो है ये भी कनेक्टिव टिश्यू, ये जो हमारी आउटर लेयर है ये भी कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बनी होती है, ठीक है।
सॉरी, ये कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बनी होती है, इसको कहा जाता है पेरी ऑस्टियम। जहाँ पर भी ऑस्टियो का लफ्ज़ आएगा ना, उसका मतलब है कि बोन की बात हो रही है। और ये जो इनर लेयर होती है इसको कहा जाता है एंडो ऑस्टियम। ये दोनों लेयर्स किससे मिलकर बनी हुई होती हैं, कनेक्टिव टिश्यू से, ठीक है। अब ये जो इनर लेयर है ना एंडोस्टियम, इसके अगर हम रीजन्स की बात करें, ठीक है, अगर हम रीजन्स के तौर पर देखें इसको, तो रीजन्स के तौर पर भी इसको टू, टू में मीन्स के टू रीजन्स में इसको डिवाइड किया जाता है। अब वो कौन कौन से रीजन्स हैं हम वो देख लेते हैं। एक तो है ये आउटर जो थोड़ा सा हार्ड रीजन होता है, ठीक है, ये, ये जो मैं आपको दिखा, ये हार्ड, ये वो है, ये हार्ड होता है, ठीक है। इसके अंदर जो है ना ये सारा स्पॉन्जी सा मटीरियल, ये मतलब कि ये सारा जो है ना ऐसे, ये सारा ऐसे सुराख सुराख वाला मीन्स कि पोरस होता है, ठीक है। और ये सॉफ्ट होता है और ये पोरस होता है। तो रीजन के बेसिस पर हमने टू में डिवाइड किया, ठीक है। अब ये आउटर जो हार्ड होता है इसको कहा जाता है कंपैक्ट बोन, ठीक है, कंपैक्ट बोन। और ये जो इनर पोरस होता है इसको कहा जाता है स्पॉन्जी बोन, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है। सो ये जो हमारा जो स्पॉन्जी बोन होता है ना, जो हमारा रेड बोन मैरो होता है, रेड बोन मैरो हमारा ये इसके अंदर स्पॉन्जी बोन के अंदर ही प्रेजेंट होता है। ये देखें, ये जो मैं हाईलाइट कर रही हूँ ना रेड कलर से, ये क्या है, ये सारा बोन मैरो है। कौन सा bone marrow, red bone marrow है। और ये रेड बोन मैरो जो है ना, ये हमारे जो एपिफाइसिस कॉर्नर्स है ना, इन पर प्रेजेंट होता है, ठीक है। अच्छा, मैं आपको ये बता दूं कि जो हमारी स्पॉन्जी बोन्स है ना, स्पॉन्जी बोन, इसी के अंदर रेड बोन मैरो प्रेजेंट होता है, येलो बोन मैरो प्रेजेंट होता है, और ब्लड वेसल्स भी स्पॉन्जी बोन के अंदर ही प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये रेड बोन मैरो, और जो सेंट्रल होता है ना, सेंट्रल में मीन्स के जो डायाफाइसिस के रीजन में होता है, वो हमारे पास येलो बोन मैरो होता है, ठीक है। वो देखें, ये इस तरह से येलो बोन मैरो होता है। अब इसको हम हाईलाइट कर लेते हैं, red bone marrow, this is red bone marrow. और इसका क्या काम है, इसका काम है ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन करवाना, ब्लड सेल्स बनाना। और ये जो येलो बोन मैरो होता है ना, ये कौन सा है, येलो बोन मैरो। इसका क्या फंक्शन होता है, इसका फंक्शन होता है फैट्स को अपने अंदर स्टोर करना, एनर्जी को स्टोर करना, ठीक है। तो ये हमारे पास बोन का स्ट्रक्चर है। अगर हम आउटर, आउटर देखें तो हमें बोन को जैसे हम ऊपर से अगर हमने डिवाइड करना हो तो हम थ्री पार्ट्स में करते हैं, कॉर्नर्स वाले एपिफाइसिस और सेंटर वाले डायाफाइसिस शाफ्ट, ठीक है। फिर अगर हम लेयर्स के बेसिस पर देखें, टू, टू लेयर्स में करते हैं, आउटर भी कनेक्टिव टिश्यू से बन, मिलकर बनी होती है पेरियोस्टियम, इनर भी कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बनी होती है एंडोस्टियम। फिर अगर रीजन्स की बात करें तो two regions, compact bone outer hard and inner soft spongy bone. Spongy bone के अंदर फिर आगे हमारे पास स्पॉन्जी बोन मीन्स के जो पोरस होती है, इसके अंदर क्या होता है, हमारे पास रेड बोन मैरो प्रेजेंट होता है और yellow bone marrow. Red bone marrow epiphysis के एरिया में प्रेजेंट होता है और येलो बोन मैरो सेंटर में डायाफाइसिस के रीजन में। रेड बोन मैरो का फंक्शन होता है red blood cells, white blood cells की प्रोडक्शन करना, और येलो बोन मैरो का फंक्शन होता है फैट्स को स्टोर करना, एनर्जी को स्टोर करना। I hope आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं types of bone cells.
सो हमारे पास three types of bone cells होते हैं, osteoblast, osteoclast and osteocytes. Osteoblast क्या है? ओस्टियोब्लास्ट को बोन फॉर्मिंग सेल्स कहा जाता है, ओस्टियोक्लास्ट को बोन डिजॉल्विंग सेल कहा जाता है और ओस्टियोसाइट्स क्या मैच्योर बोन सेल्स होते हैं। ये इनके की पॉइंट है। अब जो ओस्टियोब्लास्ट है ना, उसका फंक्शन क्या होता है कि जैसे कार्टिलेज के जो लिविंग सेल्स होते हैं उसके अंदर तो एक टाइप, एक तरह के सेल होते हैं जिन्हें कहा जाता है कॉन्ड्रोसाइट, तो वो सारा मैट्रिक्स सिक्रेट करता है। इसी तरह बोन सेल्स में जो हमारे जो ओस्टियोब्लास्ट है ना, ये लिविंग सेल है, ये तीनों लिविंग सेल्स, ये ओस्टियोब्लास्ट मैट्रिक्स सिक्रेट करते हैं। लेकिन ये मेन पॉइंट है, इसको आपने याद रखना है कि वो अनमिनरलाइज्ड होता है, उसके अंदर कोई मिनरल्स जो है के डिपॉजिट नहीं होते, जैसे कि कैल्शियम और फॉस्फेट, ठीक है। ये अनमिनरलाइज्ड जो मैट्रिक्स होता है ना, ग्राउंड मैट्रिक्स मीन्स के जो कोलेजन फाइबर्स वगैरह, ये वो वाला मैट्रिक्स सिक्रेट करता है, और ठीक है, ये इसका फंक्शन है। और जब ओस्टियोब्लास्ट मैट्रिक्स सिक्रेट हो जाता है और जब वो मैट्रिक्स जो हार्ड हो जाता है मिनरल्स के डिपोजिशन से, तो फिर वो जो ओस्टियोब्लास्ट है वही किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ओस्टियोसाइट्स में, क्योंकि वो मैच्योर सेल हो जाता है। फिर वो आगे और मैट्रिक्स सिक्रेट नहीं करते, बल्कि फिर वो मदद देते हैं बोन के स्ट्रक्चर को मेंटेन रखने में, कैल्शियम लेवल्स को मेंटेन रखने में। ओस्टियोक्लास्ट का फंक्शन क्या है कि ये बोन को तोड़ने में, डिसॉल्व करने में मदद देता है। उसके अलावा इसका फंक्शन जब भी होता है जब बोन ने रिपेयर होना होता है, जैसे अगर बोन फ्रैक्चर हुआ तो जब बोन रिपेयर हो रही होगी तो ओस्टियोक्लास्ट का बहुत फंक्शन होता है। उसके अलावा ये कैल्शियम लेवल को भी मेंटेन करता है। कैसे मेंटेन करता है? क्योंकि जब कैल्शियम लेवल ज़्यादा हो जाता है तो उसको ये डिसॉल्व करता है, इस तरह से ये ओस्टियोक्लास्ट कैल्शियम लेवल को मेंटेन करता है। अब देखिए, इसको याद रखने की मैं आपको ट्रिक बताऊं तो ओस्टियोब्लास्ट बी से आपने याद रखना बनाने वाले सेल के, ये बोन को बनाते हैं, ठीक है। ये देखें, ये हमारा फ्रेंड है ओस्टियोब्लास्ट, ये हंस रहा है, ठीक है। ओस्टियोक्लास्ट सी से काटने वाले सेल, मतलब कि ये बोन को काटते हैं। इसको हम एक ऐसे लंबे लंबे दांतों वाला बना देते हैं कि जो देखने से लगे कि ये मॉन्स्टर्स है। और ओस्टियोसाइट देखें, ये थोड़ा सा चुप चुप रहने वाले सेल हैं, क्योंकि ये जब मैच्योर हो जाते हैं तो फिर इतना कोई शरारती नहीं होते, इसलिए ये ऑस्टियोसाइट्स। और ये तीनों टाइप्स के जो सेल हैं, थ्री टाइप्स ऑफ सेल जो हैं, ये कौन से सेल से ड्राइव्ड हुए होते हैं? ओस्टियोजेनिक सेल। ये भी एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आ सकता है, ठीक है, कि ये तीनों type of cell osteogenic cell से ड्राइव्ड हुए होते हैं। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं फंक्शंस ऑफ बोन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट फंक्शन तो बहुत ईजी सा है कि ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, हमें ये शेप प्रोवाइड करते हैं, हमारे स्ट्रक्चर को मेंटेन रखते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, प्रोटेक्ट इंटरनल ऑर्गन्स। ये भी बहुत ईजी सा है कि हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को कैसे प्रोटेक्ट करते हैं। ये जैसे कि हमारी रिब्स होती हैं, ठीक है, अब रिब्स भी बोन्स ही हैं, तो ये हमारे इंटरनल ऑर्गन्स जो है हार्ट, लीवर, किडनीज और स्टमक वगैरह, इन सबको क्या कर रहे होते हैं, प्रोटेक्ट। उसके अलावा मूवमेंट में हेल्प करते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ठीक है। मिनरल्स होम्योस्टेसिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है हमारी बोन्स का। इसको अगर मैं आपको समझाऊं कि मिनरल होम्योस्टेसिस कैसे होती है, समझे ये हमारी बोन है, ठीक है, इसके अंदर कैल्शियम और फास्फोरस वो क्या होते हैं, ऐड होते हैं, डिपॉजिट होते हैं, ठीक है। और इसी तरह ये हमारा ब्लड वेसल्स है, ठीक है, ये हमारा ब्लड वेसल है, ठीक है। अब देखें जब हमारे मिनरल को होम्योस्टेसिस मींस के उसकी जो अमाउंट है उसको बैलेंस रखना, कैसे, जब कैल्शियम में, जब बोन में कैल्शियम और फास्फोरस का लेवल ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये बोन से ट्रांसफ़र हो जाता है कहाँ, ब्लड में। क्यों? क्योंकि ब्लड में जब कैल्शियम और फास्फोरस का लेवल कम होता है तो, ठीक है। और जब ब्लड में ज़्यादा हो जाता है तो ये वापस ट्रांसफ़र हो जाता है बोन में, मीन्स के बोन में कमी हो गई कैल्शियम फास्फोरस की तो ये वापस बोन में ट्रांसफ़र हो जाता है। और इसके लिए टू हार्मोन्स काम करते हैं जो कि होते हैं पैराथॉर्मोन, कैल्सिटोनिन। ये हम आगे हार्मोन्स वाले चैप्टर में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो इस तरह से मिनरल की होम्योस्टेसिस हो रही है ना कि मिनरल को बैलेंस रखा जा रहा है, तो ये भी एक बोन का फंक्शन। उसके अलावा ब्लड सेल्स प्रोडक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन मैंने आपको बताया कि बोन मैरो प्रेजेंट होता है, बोन, बोन मैरो प्रेजेंट होता है बोन्स में, जिनके अंदर क्या ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन होती है, कि इराइथ्रोसाइट्स की। और इसके लिए एक वो हार्मोन यूज़ होता है, जो कि हार्मोन कहाँ से आता है, वो हार्मोन आता है हमारे किडनीज से, जो कि बोन के अंदर ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन करवाने में हेल्प करता है। सो नेक्स्ट अब हम कर लेते हैं division of human skeleton. Human skeleton के बोन्स के नेम याद कर लेते हैं। What a beautiful picture, देखें कितना अच्छे स्केलेटन लग रहा है ये। सो स्केलेटल सिस्टम, अब हमारा जो स्केलेटल सिस्टम है इसके अंदर कंपोनेंट्स जो कि हमारा स्केलेटल सिस्टम बनाते हैं, पहला है bone and the second one is cartilage, ठीक है। सो ये दो चीज़ें हैं जो मिलकर हमारा कौन सा सिस्टम बनाते हैं, स्केलेटल सिस्टम, ठीक है।
सो, अब हम ह्यूमन स्केलेटन की बोन्स के नेम याद करेंगे, उन्हें डायग्रामेटिकली देखेंगे और साथ उनके निमोनिक्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। So first of all human skeleton के अंदर कितनी बोन्स प्रेजेंट होती हैं, 206। अब इन 206 बोन्स को हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, axial skeleton and appendicular skeleton. So ये देखें, ये हमारी बॉडी है, ठीक है, ये ह्यूमन बॉडी है, ठीक है। अब आपको समझ आई आ जाएगी, सही है, ठीक है। तो इसका जो ये इसका जो ये देखें सेंटर है ना, सेंटर जो बॉडी का जो एक्सिस है उस पर जो भी बोन्स टच करती होंगी वो आएंगी हमारे एक्सियल स्केलेटन में। और साइड्स पर जो साइड पर जो ये एक्सट्रीमिटीज़ अपेंडेजेस है ना, जैसे ये हमारे हाइंड लिम्स, फोर लिम्स, ये आ जाएंगे अपेंडिकुलर स्केलेटन में, ओके। सो अब अगर देखें कि हमारे जो एक्सियल स्केलेटन में 80 बोन्स आती हैं और अपेंडिकुलर स्केलेटन में 126 बोन्स आती हैं, ठीक है। सो अब बारी बारी हम इनको देखते हैं। सबसे पहले एक्सियल स्केलेटन करते हैं, ठीक है। सो ये देखें एक्सियल स्केलेटन को आगे फोर पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, ठीक है। कौन कौन से पार्ट में, स्कल में, स्कल में डिवाइड किया जाता है, sternum, rib cage, vertebral column. Skull जो हमारी खोपड़ी होती है जो हमारा फेस और हेड कवर करती है, स्टर्नम चेस्ट बोन की जो सेंट्रल सेंट्रल जो बोन होती है चेस्ट में, रिब केज जो हमारी रिब्स होती हैं 24, और वर्टिब्रल कॉलम हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्कल को देखते हैं। अच्छा, अब अगर हम बोन्स की पहले बात कर लें कि कितनी कितनी बोन्स होती हैं, सो, ये देखिए स्कल में हमारे 29 बोन्स होती हैं, स्टर्नम एक सिंगल बोन है, रिब केज 24 होती है, ठीक है, पेयर 12 होते हैं, ठीक है, तो 24 है। और वर्टिब्रा की अगर बात की जाए तो कितने वर्टिब्री होते हैं हमारे वर्टिब्रल कॉलम में, तो आंसर है 33, ठीक है। इसमें से जो लास्ट जो पेल्विक रीजन के जो सैक्रम होते हैं वो फाइव वर्टिब्री फ्यूज़ करके एक बोन बनाते हैं, ठीक है, तो इसलिए इसको हम वन बोन कंसिडर कर लेते हैं। इसी तरह जो कॉकेक्स होते हैं जो कि क्या कहलाते हैं, टेल बोन, तो ये भी फोर बोन्स की फ्यूजन से बनते हैं और एक बोन, तो इसलिए अगर इन दोनों को हम एक एक कंसीडर करें तो वर्टिब्रल कॉलम की बोन्स अगर बात की जाए सो ट्वेंटी सिक्स होती है, ठीक है। तो ये हमारी डिवीजन हो गई। अब सबसे पहले स्कल को देख लेते हैं। सो स्कल में कितनी बोन्स हैं, स्कल को भी आगे फोर पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, ठीक है, जो कि क्या क्या है, क्रेनियम, ठीक है, क्रेनियम जिसे ब्रेन बॉक्स भी कहा जाता है। क्यों ब्रेन बॉक्स कहा जाता है? क्योंकि ये हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है और कवर करती है। फेशियल बोन्स, ठीक है, उसके अलावा एयर ऑसिकल्स और हायोइड बोन, ठीक है। सो अब सबसे पहले क्रेनियम, क्रेनियम की एट बोन्स के नेम ये हैं, sphenoid, ethmoid, temporal, occipital, frontal, parietal. अब इनको याद करने के लिए एक बहुत ही इजी सा और इंटरेस्टिंग सा निमोनिक है। Cranium is a set of eight pieces, ठीक है, cranium is a set of eight pieces, ठीक है। एस से सेफनॉइड, ई से एथमॉइड, टी से टेम्पोरल, ओ से ऑक्सीपिटल, एफ से फ्रंटल और एट से number of bones and P से पीसीस से पेराइटल, ठीक है। Cranium is a set of eight pieces, sphenoid, ethmoid, temporal, occipital, frontal, parietal, ठीक है। आपको याद हो गई है एट की एट बोन्स। अब इसमें से देख लेते हैं पेयर्ड कितनी होती है और अनपेयर्ड। सो आप पेयर्ड इसके अंदर क्योंकि पेयर्ड कम होती है तो आप पेयर्ड याद कर लें तो आपको डेफिनेटली जो होती है अनपेयर्ड वो भी याद हो जाएंगी। सो ये देखें टेम्पोरल टू होती हैं, पेराइटल टू होती हैं, ये टू होती हैं और बाकी सारी वन वन होती हैं, अनपेयर्ड होती हैं, ठीक है। टेम्पोरल और पेराइटल कितनी होती हैं, पेयर्ड होती हैं, ठीक है। सो अब पहले हम ये पूरा स्कल का कर लेते हैं, फिर इनको मैं आपको स्कल की पूरी डिमॉन्स्ट्रेशन दिखाऊंगी कि कितने कितने बोन्स कैसे कैसे बोन्स होती हैं, ठीक है। अब फेशियल बोन्स देख लेते हैं। फोर्टीन फेशियल बोन्स होती हैं, ठीक है। ये आपको दिखाई जा रही है कौन कौन सी है, maxilla, zygomatic, lacrimal, inferior concha, nasal, palatine, vomer and mandible, ठीक है। सो मैक्सिला, इसके लिए इनको याद रखने के लिए अब मेरे पास बहुत ही इंटरेस्टिंग सा निमोनिक है, ठीक है, मैं आपको बताती हूँ। अगर आपको कोई और अच्छा निमोनिक लगता है तो आप बेशक वही कर लें। ये देखें, my zebra, my zebra like, like to eat 14, ठीक है। Then international pizza very much. ये देखो बहुत इजी सा निमोनिक और इंटरेस्टिंग भी है। My zebra like to eat 14 international pizzas very much. My zebra like to eat 14 international pizzas very much. अब देखें पिज़्ज़ा की बात हो रही है तो पिज़्ज़ा जो है हमेशा मुंह से खाया जाता है, ठीक है। तो इससे आप याद रख सकते हैं, आपको भूलेगा भी नहीं कि ये पिज़्ज़ा वाला जो निमोनिक है ये हमारे फेशियल बोन्स के लिए, क्योंकि फेस में ही हमारे माउथ होता है जिससे खाते हैं, तो इसलिए ये फेशियल बोन्स की बारी बात हो रही है। और टू ईट 14, टू ईट इसके अंदर वैसे निमोनिक बनाने के लिए लिखा गया है, आप लाइक 14 इंटरनेशनल भी कह सकते हैं, टू ईट ना भी लिखे तो 14 से आपको नंबर भी याद रहेंगे बोन्स के। सो एम से मैक्सिला, जेड से जाइगोमेटिक, एल से लैक्रिमल, आई से इंफीरियर कॉन्का, एन से नेजल, पी से पैलेटिन, वी से वोमर, एम से मैंडिबल, ठीक है। अब इसमें से देख लें, इसके अंदर जो है ना पेयर्ड ज़्यादा होती है, अनपेयर्ड कम होती है। सो आप याद रख लें। ये देखें, अब मैं आपको दिखाती हूँ कितनी पेयर्स हैं कितनी अनपेयर हैं। सो वोमर और मैंडिबल, ठीक है, सिर्फ ये दो बोन्स जो एंड पे जो दो बोन्स का जिक्र किया गया ना, सिर्फ वो वन वन होती हैं और बाकी सारी पेयर्ड होती हैं। मैक्सिला भी 2, जाइगोमेटिक भी 2, लैक्रिमल भी 2, इंफीरियर कॉन्का भी 2, नेजल भी 2, पैलेटिन भी 2, सिर्फ वोमर और मैंडिबल एक एक होती है। और ये एक इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज भी हो सकता है। ये देखें कि हमारे जो स्कल में सिर्फ एक मैंडिबल बोन है जो कि मूवेबल है, ठीक है, मूवेबल बोन है, सिर्फ एक मैंडिबल बोन है हमारे पूरे स्कल में जो मूव कर सकती है, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हो सकता है, ठीक है। सो अब हम बात कर लेते हैं एयर ऑसिकल्स की। 3 एयर ऑसिकल्स होते हैं, ठीक है, ए, 1 एयर में और 2 एयर के मिला के, अ, 6 बन जाते हैं। मैलियस, ठीक है, मैलियस, इनकस, स्टेप्स। और स्टेप्स का ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये सबसे स्मॉलेस्ट बोन है, सबसे ये स्मॉलेस्ट बोन है हमारे पूरे ह्यूमन बॉडी में, ये इंपॉर्टेंट इससे पॉइंट है। नेक्स्ट है हायोइड। हायोइड एक ही बोन होती है जो कि हमारे ये जो स्कल है ना, इसमें जो हमारे ये आप कह रहे हैं कि टंग के नीचे ये जो हमारे मैंडिबल इसके इर्द गिर्द अंदर की तरफ होती है। और ये आपने याद रखना है कि ये सिंगल बोन है, बोन है जो, जो कि, अ, किसी और स्कल की बोन से ज्वाइंट नहीं होती, स्कल के बोन से नॉट ज्वाइंट, जो किसी स्कल की बोन से ज्वाइंट नहीं हुई होती, ठीक है। सो अब हमने ये स्कल कर लिया पूरा। अब सो ये देख सकते हैं हमारे पास कितना प्यारा सा स्केलेटन है। अब सबसे पहले हम क्रेनियम की बात कर लेते हैं। ये देखें ये फ्रंटल है सबसे ऊपर, सबसे ये देखें अनपेयर्ड है, ठीक है। और ये देखें टेम्पोरल, ये भी क्या है, ये हमारे पास पेयर्ड होती है, ठीक है। उसके अलावा ये ऑसिपिटल, ये भी अनपेयर्ड है। और ये देखें ये पेराइटल बोन्स, ये भी हमारे पास क्या है, पेयर्ड फॉर्म में, ठीक है। सो ये हमारे पास one two three and four five six, ठीक है, ये हो गई। और ये यहाँ पर हमारे पास टेम्पोरल आ गई और ये हमारे पास सेफनॉइड आ गई, ठीक है। ये इस तरफ से ये पूरी, ये देखें ये जो आई सॉकेट में होती है ना, ये देखें इधर से अगर मैं आपको ये हटा के दिखाऊं, सो ये देखें ये जो आई सॉकेट वाली बोन है ना, ये हमारी क्या है, सेफनॉइड बोन है, ठीक है। और ये देखें ये हमारे पास एथमॉइड है, ठीक है। अब ये देखें ये हमारे पास नेज़ल पेयर्ड, ये मैक्सिला आ गया, ठीक है। ये हमारे पास जाइगोमेटिक आ गई, जाइगोमेटिक आपकी चिक बोन्स होती हैं, ठीक है। चिक बोन्स को क्या कहते हैं, जाइगोमेटिक। ये आपका क्या आ गया, मैक्सिला। ये देखें ये आ गई मैंडिबल, जो कि सिर्फ आपकी मूवेबल बोन है, क्योंकि आप बोलते हैं तो यही बोन आपकी मूव करती है। ये इनर इंफीरियर कौन का आ जाता है, ठीक है। इसको अब मैं यूँ हटा के आपको दिखाती हूँ। ये देखें ये जो है ना ये नेज़ल है, ठीक है। और ये नेज़ल की जो ये लेयर बना रहे होते हैं ना नीचे से, ये एथमॉइड होता है। और ये जो अंदर छोटी छोटी बोन्स होती हैं ये क्या कहलाती है, इंफीरियर कॉन्का, ठीक है। और ये देखें ये जो आपकी है ये आपकी पैलेटिन होती है, जो कि आपका ये ऊपर का जिसे तालू कहते हैं वो बनाते हैं, ठीक है। सो ये हमने स्कल की सारी बोन्स देख ली हैं, ठीक है। आई होप आपको ये याद रहेंगी। सो अब हम स्टर्नम कर लेते हैं। ये देखें हमारे जो स्टर्नम है, ये sternum in centre of chest cavity, ठीक है, ये सेंटर में होती है हमारे चेस्ट कैविटी के through which ribs are attach, जिससे रिब्स अटैच होती हैं, डायरेक्टली भी अटैच होती हैं और इनडायरेक्टली भी, ठीक है। सो अब आगे हम करते हैं रिब्स। रिब्स हमारे पास देखें हमारे पास कितने पेयर्स ऑफ रिब्स होते हैं, ट्वेल्व पेयर्स होते हैं, मीन्स के ट्वेंटी फोर। अब इसमें से ट्रू रिब्स, इसको हम थ्री बेस थ्री फॉर्म में क्लासीफाई करते हैं, true ribs, false ribs and free floating ribs. अच्छा, जो पहली सेवन्थ पेयर होता है ना वो ट्रू रिब्स कहलाती हैं, क्योंकि वो डायरेक्टली स्टर्नम से अटैच होते हैं। एंड जो एट्थ नाइन्थ टेंथ जो पेयर होता है वो इनडायरेक्टली अटैच्ड होता है हमारे स्टर्नम से, किसके ज़रिए से, costal arch. Costal arch, costal arch क्या है, एक कार्टिलेज है। कॉस्टल आर्च क्या है, कॉस्टल आर्च एक कार्टिलेज है, ठीक है। कॉस्टल आर्च जिसके ज़रिए से हमारी बोन्स रिब्स जो है हमारे स्टर्नम के साथ अटैच्ड होती हैं, ठीक है। और फ्री फ्लोटिंग जो नेक्स्ट जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ पेयर है वो क्या होती हैं, वो दोनों फ्री फ्लोटिंग क्यों कहा जाता है, क्योंकि वो स्टर्नम से अटैच्ड ही नहीं होती, वो फ्री फ्लोटिंग होती है। लेकिन ये ट्वेल्व की ट्वेल्व पेयर जो है ना पोस्टीरियरली मीन्स के पीछे की जानिब से हमारे वर्टिब्रल कॉलम से अटैच्ड होती हैं, लेकिन आगे से एंटीरियरली अगर बात की जाए तो टेंथ अटैच होती हैं, जिसमें से सेवन्थ जो है डायरेक्टली अटैच्ड होती है सेवन पेयर, और जो नेक्स्ट थ्री पेयर है वो इनडायरेक्टली अटैच होते हैं कॉस्टल आर्च के ज़रिए से, ठीक है। सो नेक्स्ट भी करते, अब हम करते हैं वर्टिब्रल कॉलम। अब वर्टिब्रल कॉलम में हमने देखा है कि हमारे पास कितनी बोन्स होती हैं। वर्टिब्रल कॉलम में हमारे पास 26 बोन्स आती हैं, ठीक है। और अगर हम वर्टिब्रा की बात करें तो 33 वर्टिब्रा होते हैं, cervical, thoracic, lumbar and pelvic, ठीक है। अब सर्वाइकल की अगर हम देखें तो सर्वाइकल टू सर्वाइकल्स के नेम हमें बताए गए हैं, ठीक है, एटलस एंड एक्सिस। और पेल्विक को भी फिर आगे टू हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, सैक्रल और कोगाई कोगाइगियल, ठीक है, सैक्रल और कोगाइगियल, ठीक है। सो अब इनके नंबर हम देख लेते हैं तो सर्वाइकल कितने होते हैं, सेवन, ठीक है। थोरेसिक कितने होते हैं, ट्वेल्व, लंबर कितने होते हैं, फाइव, और पेल्विक कितने होते हैं, नाइन। नाइन में से फिर डिवीजन हो जाती है, फाइव की फ्यूजन से सैक्रल बनते हैं, फोर की फ्यूजन से कोगाइगल बनते हैं, ठीक है। और इसको टेल बोन भी कहा जाता है, टेल बोन, ठीक है। तो अब अगर मैं इसके लिए आपको निमोनिक बताऊं तो है कॉल द लोकल पुलिस, ठीक है, कॉल द लोकल पुलिस, ठीक है, call the local police at seven twelve five nine, ये नंबर हो गया और इससे आप याद रख सकते हैं वर्टिब्रल कॉलम को ईजिली, ठीक है। तो अब हम अपेंडिकुलर स्केलेटन पे आ जाते हैं, ठीक है। ये देखें अपेंडिकुलर स्केलेटन को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, गर्डल्स में और लिम्स में। गर्डल्स क्या होते हैं, वो हिस्से जो कि हमारे लिम्स को, हमारे जो हैंड लिम्स और फोर लिम्स हैं उनको हमारे जो एक्सियल स्केलेटन है उसके साथ कनेक्ट करते हैं। और क्यों कनेक्ट करते हैं, ताकि हमारा सारा वजन हमारे लिम्स पर ना रहे बल्कि वो हमारे एक्सिस एक्सियल स्केलेटन को शिफ्ट होता रहे और हमारी बॉडी मेंटेन रहे। तो गर्डल टू टाइप्स के हैं, कौन कौन से, pelvic girdle and pectoral girdle. Pectoral girdle किसे कहेंगे, पेक्टोरल गर्डल होंगे शोल्डर वा, शोल्डर वाले और पेल्विक गर्डल होंगे हिप हिप वाले, ठीक है। सो पेक्टोरल गर्डल के अंदर कौन कौन आता है और इनके नंबर्स देख लेते हैं। अब पेक्टोरल गर्डल में टू दो तरह की बोन्स होती हैं, क्लेविकल एंड स्कैपुला। क्लेविकल क्या है, क्लेविकल ये जो हमारे ब्यूटी बोन भी जिसे कहा जाता है या कॉलर बोन भी, जो कि हमारे स्कैपुला को हमारी जो स्टर्नम है उसके साथ ज्वाइन कर रही होती है। ये जो आगे की तरफ बोन्स होती है ना उन्हें कहा जाता है क्लेविकल, ठीक है। और स्कैपुला क्या है, शोल्डर ब्लेड, जो कि हमारे शोल्डर का हिस्सा बनाती है। और इसी स्कैपुला से आगे हमारा जो ह्यूमरस ज्वाइन होकर कौन सा ज्वाइंट बनाता है, बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट, ठीक है। और पेल्विक गर्डल का भी इसी तरह से, जैसे इधर ये दो हैं तो पेल्विक गर्डल के अंदर क्या होगा, कॉक्सल बोन होती है, ठीक है। एक वैसे पेल्विक गर्डल में थ्री बोन्स होती हैं, थ्री बोन्स होती हैं जो कि मिलकर थ्री बोन्स मीन्स के कॉक्सल बोन्स टू होती हैं जो कि मिलकर बनी हुई होती हैं थ्री थ्री बोन्स के पेयर से, थ्री थ्री बोन्स के फ्यूजन से, ठीक है, फ्यूजन से मिलकर बनी होती हैं। तो ये देखें ये थ्री बोन्स हैं तो मीन्स के टोटल बोन्स कितनी हो जाएंगी, सिक्स बोन्स से ये टू कॉक्सल बोन्स बनेंगी। कौन कौन सी बोन्स होंगी, इलियम, इस्कियम, प्यूबिस। इन तीन के मिलने से एक कॉक्सल बोन बनेगी, फिर इन तीनों के मिलने से दूसरे हिप की बोन बनेगी, टू कॉक्सल बोन, इनको हिप बोन भी कहा जाता है, ठीक है। सो ये आपने याद करना है। अब हम आ जाते हैं अपने लिम्स पर। टू टाइप्स ऑफ लिम्स होते हैं, fore limbs, hind limbs. Fore limbs हमारे हैंड वाले और हाइंड लिम्स हमारे लेग्स वाले, ठीक है। अब ये देखें फोर लिम्स और हाइंड लिम्स, इनका आपस में कंपैरिजन करते जाना है, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी रिलेटेबल होते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो हमारा फोर लिम्स में जो सबसे लॉन्गेस्ट बोन आ जाती है ह्यूमरस, जो कि स्कैपुला के जो कि हमारे स्कैप्यू वो स्कैपुला के साथ जुड़ी हुई होती है आगे करके, ठीक है। ह्यूमरस वन बोन होती है ये, ठीक है, वन बोन होती है। इसी तरह हाइंड लिम्ब में अगर देखा जाए तो कॉक्सल बोन से आगे आ जाती है हमारे पास फीमर, जो कि एक बोन होती है, ठीक है। ये दोनों जैसे हमारे आर्म का हिस्सा बनाते हैं तो ये हमारे जो थाई का रीजन होता है ये वो बनाते हैं फीमर, और ये सबसे लॉन्गेस्ट बोन है हमारी बॉडी में, ठीक है। नेक्स्ट ह्यूमरस से नीचे टू बोन्स आ जाती हैं, ठीक है, रेडियस एंड अल्ना, ठीक है। रेडियस जो है स्मॉलर होती है, जबकि जो अल्ना होती है वो लार्जर बोन होती है, ठीक है। अल्ना लार्जर होती है और रेडियस वो बोन होती है जो कि हमारे थंब के पास हो, थंब वाले हिस्से पर होती है, ठीक है। सो ये दो बोन्स होती हैं, तो अगर दोनों हाथों की मिलाएंगे तो चार हो जाएंगी, ह्यूमरस दोनों हाथों की मिलाएंगे तो फोर हो जाएंगी, टू हो जाएंगी, ठीक है। फिर आ जाते हैं कार्पल्स, एक हाथ में एट कार्पल्स होते हैं जो कि हमारा रिस्ट का हिस्सा, रिस्ट का हिस्सा बनाते हैं। इसी तरह रेडियस और अल्ना के अगर कंपेरेबल, कंपेरे कंपेरेबल हम देखें तो हमारी लेग में फिब्यूला और टिबिया ये भी टू बोन्स हैं जो कि रेडियस और अल्ना की तरह होते हैं, ठीक है। कार्पल्स के कंपेरेबल अगर हम फुट में देखें तो टॉर्सल्स होते हैं, लेकिन ये सेवन होते हैं, ठीक है, जो कि हमारा एंकल बनाते हैं, ठीक है, एंकल जॉइंट। फिर मेटाकार्पल आ जाते हैं जो कि हमारे पाम का रीजन बनाते हैं और ये फाइव होते हैं जो कि हमारा क्या बनाते हैं, पाम का रीजन बनाते हैं। और फिर फ्लेंजेस आ जाते हैं, ठीक है, ये जो हमारी फिंगर्स बनाते हैं और ये कितनी होती हैं, फोर्टीन, थ्री थ्री होती है हमारी फिंगर्स में और टू होती हैं हमारे थंब में। इसी तरह अगर हम बात करें तो देखें मेटाटार्सल हमारे जो पाँव की जो हथेली होगी उसको बनाएंगे और ये कितने होते हैं, ये भी फाइव होते हैं, ठीक है, और फ्लेंजेस फोर्टीन होती हैं, ठीक है। सब कुछ सेम है, सिर्फ कार्पल और टार्सल में फ़र्क आएगा कि ये एट होते हैं और ये सेवन होते हैं, ये आपने याद रखना है। और इस तरह से हमारा पूरा स्केलेटन सिस्टम कंप्लीट होता है। अब हम इसको वहाँ से देख लेते हैं।
सो ये देखें, अब ये हमारा स्टर्नम आ गई, ठीक है, ये हमारा कॉस्टल आर्च है, ठीक है, और ये हमारी रिब्स आ गई हैं ये, ठीक है। अब ये देखें, ये सेवन पेयर जो है डायरेक्टली अटैच्ड है ये आगे से, और ये जो नेक्स्ट थ्री हैं ये देखें, ये, ये देखें, ये आगे से आपस में मिलकर, ये डायरेक्टली अटैच नहीं बल्कि ये इनके साथ मिलकर आगे स्टर्नम से अटैच्ड हो रहे हैं, ठीक है। और ये जो टू फ्लोटिंग रिब्स हैं, ठीक है, क्योंकि ये कॉस्टल आर्च में भी फिर आगे ये कॉस्टल आर्च का कार्टिलेज तीन का आपस में मिलकर फिर आगे ज्वाइन होता है, जबकि जो सेवन फर्स्ट सेवन है उनका डायरेक्टली कॉस्टल आर्च डायरेक्टली उससे अटैच होता है, बल्कि इन तीन का आपस में मिलकर एक ही करके आगे होता है, ठीक है। अब अगर हम इसको पीछे की तरफ से देखें तो ये हमारे वर्टिब्रा आ गया, ये टेल बोन आ गई, ठीक है। और ये अब अगर हम बात करें, ये देखें, ये क्लेविकल बोन है, ये क्लेविकल, ठीक है। ये देखें, ये हमारा, ये हमारा हिप बोन आ गई, इलियम, प्यूबिस, ये इस्कियम, और ये देखें ये प्यूबिक सिम्फाइसिस है, ठीक है। ये हमारे आगे फीमर, ठीक है, ये हमारी टिबिया, फिब्यूला, टॉर्सल्स, ठीक है, ये टॉर्सल्स और आगे ये फ्लेंजेस। इसी तरह ये देखें, ये हमारी स्कैपुला जो हमारा शोल्डर बना रहा है, ये ह्यूमरस, और ये देखें जो हमारे थंब वाली साइड पे है रेडियस, अल्ना, अल्ना थोड़ी सी लॉन्ग होती है, और ये हमारे आगे से कार्पल्स और ये फ्लेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। और फिर आगे से आ जाएंगी ये मेटाकार्पल्स, और फिर आगे से हमारी आ जाएंगी फ्लेंजेस, ठीक है। सो ये आपका आज का था।
सो अब इसको हम डिस्कस कर लेते हैं सारे को। सो नेक्स्ट है हमारा जॉइंट्स। जॉइंट्स क्या है? जॉइंट्स क्या होते हैं? पॉइंट्स वेयर बोन्स मीट, यानी कि ये वो जगह है जहाँ पर दो बोन्स आपस में मीट करती हैं, कॉन्टैक्ट करती हैं, और तो वो क्या कहलाता है? जॉइंट। और इसको और क्या कहा जाता है? जॉइंट्स को आर्टिकुलेशन भी कहा जाता है, ठीक है। अब स्टडी ऑफ जॉइंट्स क्या कहलाती है? स्टडी ऑफ जॉइंट्स कहलाती है आर्थ्रोलॉजी। जहाँ पर भी आपको आर्थ्रो का लफ्ज़ मिल जाए, इसका मतलब है कि वो किससे रिलेट कर रहा है, हम वो रिलेट कर रहा है जॉइंट से। इसी तरह मैं आपको बता दूं कि बोन्स की स्टडी को कहते हैं ऑस्टियोलॉजी, ठीक है, ये आपने याद रखना है। अब अगर हम कार्टिलेज के फंक्शंस की बात कर रहे हैं तो पहला तो है कि ये हमारे स्केलेटन को पकड़ के रखता है, सही जगह पे होल्ड करे रखता है, मींस कि हमारी जो पोस्चर है, जो शेप है उसको मेंटेन करता है। उसके अलावा ये मोबिलिटी भी प्रोवाइड करता है। अगर हमारी बोन्स के दरमियान कोई जॉइंट्स ही ना होते तो हम अपने बोन्स को हिला ना सकते। ये जॉइंट्स की वजह से हम अपने बोन्स को हरकत देते हैं और हमें मोबिलिटी मोशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट है types of joints. So three types of joints होती हैं, ठीक है, fibrous joints, cartilaginous joints and synovial joints. Let's discuss them. Okay, fibrous joints. Fibrous joints क्या है? सबसे पहले मैं आपको ये बनाकर दिखाती हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगी कि ये क्या होते हैं और इसका कीवर्ड क्या है। देखें, ये हमारे पास एक बोन है, ये हमारे पास दूसरी बोन है, ठीक है। अब फाइब्रस जॉइंट्स वो होते हैं, फाइबर नाम से जाहिर होता है कि दो बोन्स आपस में फाइबर से जुड़ी होती हैं। अब फाइबर्स की मिसाल, bones joined by short fibres, ये की पॉइंट है, ठीक है, कि जो दो बोन्स हैं वो आपस में फाइबर्स, जैसे फाइबर्स किस तरह धागों की तरह, जैसे अगर दो कपड़ों को धागों से सिल दिया जाए तो जैसे कि वो आपस में जुड़ जाता है ना, इसी तरह ये दो बोन्स को आपस में फाइबर से सी दिया जाता है, ठीक है, और वो दो बोन्स आपस में जुड़ जाती हैं तो वो कौन सा जॉइंट कहलाता है? Fibrous joint. और ये देखें, अब आपको ये शो कर रहा है कि अगर आप दो कपड़ों को एक साथ सी दें धागों से तो क्या वो दो कपड़े हिल सकते हैं, अलग हो सकते हैं? नहीं। तो इसी तरह ये जो दो बोन्स फाइबर से ज्वाइन हुई हुई हैं तो ये मूवेबल नहीं होती, ये इमूवेबल होती है। इसी वजह से ये जॉइंट्स क्या होते हैं? इमूवेबल जॉइंट्स, ठीक है, ये इमूवेबल जॉइंट्स होते हैं, ठीक है। फाइब्रस जॉइंट्स को इमूवेबल जॉइंट्स भी कहा जाता है, जो बिल्कुल भी हरकत नहीं करते। एग्जांपल्स देखी जाए तो सुचर्स एंड गुम्फोसिस इसकी एग्जांपल है। सुचर्स क्या होते हैं? हमारे जो स्कल है, ठीक है, उसको जो हमारे स्कल के जो बोन्स हैं वो आपस में ये शॉर्ट फाइबर से ही ज्वाइंट होती हैं, ठीक है। तो ये जॉइंट्स कौन से हैं जो कि हमारे स्कल में पाए जाते हैं। ये देखिए, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये इस तरह से ये फाइबर्स हैं जिसके ज़रिए हमारी बोन्स आपस में जुड़ी हुई हैं। गुम्फोसिस क्या है? वो जॉइंट्स जो कि हमारे टीथ और जॉज के दरमियान होते हैं। टीथ भी जॉज के अंदर जो है फाइबर्स के ज़रिए से जॉइंट हुए हुए होते हैं, इसीलिए हमारे टीथ भी मूव नहीं कर सकते, ठीक है। अब जॉज की टू बोन्स होती हैं, हमने पढ़े ना, जो अपर जॉज होंगे वो किससे मिलकर बने हुए होंगे? अपर जॉज मिलकर बने हुए होंगे मैक्सिला से।
और लोअर जॉज किससे मिलकर बने हुए होंगे? मैंडिबल से, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। So next move toward cartilaginous joint, ठीक है। अब कार्टिलेजिनस जॉइंट जैसे पिछले में था कि फाइबर एक्ट कर रहे थे एज अ जॉइंट, तो अब इसके अंदर क्या होगा कि ये हमारे पास एक दो बोन्स हैं, ठीक है, और इनके दरमियान ये इनके दरमियान जो है एक कार्टिलेज का पैड होगा, ठीक है। ये देखें, ये कार्टिलेज का एक पैड होगा जिसके ज़रिए से ये आपस में जुड़े हुए होंगे और ये कार्टिलेज इसके अंदर एक्ट कर रहा होगा एज अ जॉइंट, ठीक है। ये कार्टिलेज है और ये एक्ट कर रहा होगा एज अ जॉइंट, ठीक है, ठीक है। अब देखें जो कार्टिलेज वाले जो बोन्स कार्टिलेज के ज़रिए से ज्वाइन हुए होते हैं ना, वो लिटिल थोड़ी सी मूवमेंट स्लाइटली मूवेबल होते हैं, मीन्स कि थोड़ी सी मूवमेंट अलाउ करते हैं, इसलिए इनको स्लाइटली मूवेबल जॉइंट कहा जाता है। जब भी आपने जॉइंट्स की एग्जांपल्स देखनी है ना तो आप मूवमेंट देखें। अब देखें कि वो कौन से जॉइंट्स हैं जो सिर्फ हल्की हल्की मूवमेंट करते हैं, तो इसके अंदर इंटरवर्टिब्रल डिस्क, आपके जो वर्टिब्रा है आप देखें वो कितना स्लोली स्लोली हरकत होती है, इतनी कोई फ्रीली मूवेबल नहीं होते, ठीक है। तो ये इसकी एग्जांपल हो गई इंटरवर्टिब्रल डिस्क, ठीक है। ये एक डिस्क है, ये दूसरी, ये एक वर्टिब्रा है सॉरी, और ये दूसरा वर्टिब्रा है, तो इसके दरमियान ये प्रेजेंट होती है इंटरवर्टिब्रल डिस्क, और ये किससे मिलकर बनी होती है? कार्टिलेज से। नेक्स्ट है प्यूबिक सिम्फाइसिस। अब ये प्यूबिक सिम्फाइसिस क्या है, ये देखिए ये आपकी दो कॉक्सल बोन्स होती है ना, ये ये जो आगे आके मिलती हैं, ठीक है, वेंट्रल साइड पे। अच्छा, वेंट्रल और डोर्सल साइड को बता दूं, डोर्सल साइड कहा जाता है बैक साइड को, वेंट्रल कहा जाता है फ्रंट साइड को। तो फ्रंट साइड पर ये जो होता है ना कार्टिलेज, इसको कहा जाता है प्यूबिक सिम्फाइसिस, ठीक है। और ये भी किसकी एग्जांपल है? ये भी एग्जांपल है कार्टिलेजिनियस जॉइंट की, मीन्स के ये कार्टिलेजिनियस जॉइंट है, ठीक है। अब अगर हम बात करें इंटरवर्टिब्रल डिस्क, तो इंटरवर्टिब्रल डिस्क का ये जो है कौन सा कार्टिलेज मौजूद होता है? Fibro cartilage. नेक्स्ट अब हम मूव करते हैं साइनोवियल जॉइंट्स पे। साइनोवियल जॉइंट्स सबसे ज़्यादा फ्रीली मूवेबल जॉइंट्स हैं, ठीक है, और ये मोस्ट अबंडेंट जॉइंट्स है। इसका भी स्ट्रक्चर समझने के लिए हम पहले डायग्राम बनाते हैं, फिर उसके ज़रिए से हम समझते हैं। इनको साइनोवियल जॉइंट्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अंदर जो दो बोन्स हैं उनके दरमियान जो जॉइंट का काम कर रहे हैं वो एक साइनोवियल फ्लूइड होता है, साइनोवियल कैविटी, एक कैविटी होती है जो कि एज अ जॉइंट काम कर रही होती है। और ये हमारे पास सेकंड बोन है, ठीक है। अब देखें ये टू बोन्स हैं और इनके जो हमारे पास एंड होता है ना, साइन, ये बोन्स हैं, इनके एंडिंग पर क्या प्रेजेंट होता है? एक कार्टिलेज प्रेजेंट होता है, ठीक है, जिसने इन बोन्स को कवर किया होता है। इस तरह से ये कार्टिलेज ने इनको कवर किया होता है। इन कार्टिलेज को क्या नाम दिया जाता है? इनको कहा जाता है आर्टिकुलर कार्टिलेज। क्यों आर्टिकुलर कार्टिलेज कहा जाता है? क्योंकि ये जॉइंट्स पर प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इनको नाम दिया जाता है आर्टिकुलर कार्टिलेज का। और ये आर्टिकुलर कार्टिलेज होता है क्या? हाइलिन कार्टिलेज होता है, ठीक है। ये हमारे पास आ गई बोन।
अब इन दो बोन्स के दरमियान जो ज्वाइंट होता है वो किसकी वजह से होता है? एक कैविटी की वजह से, ठीक है। उसको कहा जाता है साइनोवियल कैविटी, और जिसके इर्द गिर्द क्या होती है? मेम्ब्रेन होती है, और इस मेम्ब्रेन को क्या कहा जाता है? साइनोवियल मेम्ब्रेन। क्या कहा जाता है इस मेम्ब्रेन को? साइनोवियल मेम्ब्रेन कहा जाता है, जिसने किसको इंक्लोज किया होता है? एक खाली जगह को, जिसे कहा जाता है साइनोवियल कैविटी, ठीक है। अब इस साइनोवियल कैविटी के अंदर क्या फ्लूइड होता है? इस साइनोवियल कैविटी के अंदर ये सारे का सारा फ्लूइड भरा होता है, ठीक है। इस फ्लूइड का क्या नाम होता है? क्योंकि ये साइनोवियल कैविटी है और इसके अंदर प्रेजेंट होता है साइनोवियल फ्लूइड, ठीक है। तो ये आ गया साइनोवियल फ्लूइड। अब इस मेम्ब्रेन के बाहर एक मॉडिफाइड सा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। ये एक स्ट्रक्चर होता है जिसे जो कि कैप्सूल सा बना देता है, ठीक है। और इस कैप्सूल जिसने इस पूरे जॉइंट को कवर किया होता है, इस कैप्सूल को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं फाइब्रस कैप्सूल, ठीक है। और इसी कैप्सूल का कुछ हिस्सा, अब सबसे पहले तो आप ये बताएं ना, जो दो बोन्स हैं उनको आपस में जोड़ने के लिए क्या चाहिए होता है? लिगामेंट चाहिए होता है। तो ये हमने क्या बना दिया? लिगामेंट। तो इसी कैप्सूल का कुछ हिस्सा क्या हो जाता है? मॉडिफाइड हो जाता है और क्या बना देता है? लिगामेंट। अगर हमसे पूछा जाए कि लिगामेंट किससे मॉडिफाइड होता है तो वो किससे होता है? फाइब्रस कैप्सूल से लिगामेंट जो है मॉडिफाइड होकर बनता है। तो ये हमारे पास पूरा स्ट्रक्चर है, टू बोन्स है, ठीक है। उस उनके जो एंडिंग पर एक कार्टिलेज प्रेजेंट होता है जिसे आर्टिकुलर कार्टिलेज कहा जाता है, ठीक है। फिर इन दो जॉइंट्स के दरमियान जो कैविटी होती है जो कि एज अ जॉइंट काम करती है और जिसके अंदर साइनोवियल फ्लूइड प्रेजेंट होता है और जो कि एक मेम्ब्रेन से इंक्लोज होता है जिसे साइनोवियल मेम्ब्रेन कहा जाता है। और उसके बाहर एक कैप्सूल होता है जिसने इस पूरे जॉइंट को कवर किया होता है जिसे फाइब्रस कैप्सूल कहा जाता है। और फाइब्रस कैप्सूल का कुछ हिस्सा मॉडिफाइड होकर लिगामेंट्स बना देता है जो कि लिगामेंट्स यूज़ होते हैं टू बोन्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए। और इसके अंदर फाइबर जो साइनोवियल फ्लूइड है उसका फंक्शन क्या है कि ये हमारी जो बोन्स हैं उनको उनको मूवमेंट प्रोवाइड करता है और फ्रीली मूवमेंट प्रोवाइड करता है, स्मूथ रखता है। क्योंकि ये जो जैसे कि जैसे कि तेल होता है ना, ऑयल, उसकी तरह ये फंक्शन करता है कि ये बिल्कुल हमारे मूवमेंट को स्मूथ करता है, आसान बनाता है, फ्रिक्शन लेस करता है, ठीक है। क्योंकि अगर ये इधर फ्लूइड नहीं होगा तो हमारी बोन्स आपस में टकराएंगी और फ्रिक्शन पैदा होगी, इसलिए ये फ्लूइड एज अ लुब्रिकेंट काम करता है, हमारे जॉइंट्स को स्मूथ बनाता है, ठीक है। तो अब हम साइनोवियल जॉइंट्स के आगे बहुत सी टाइप्स होती हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। Ball and socket joints, hinge joint और pivot joint, gliding joint, saddle joints, ये ज़्यादा सारी टाइप्स हैं साइनोवियल जॉइंट्स की। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। अब बॉल एंड सॉकेट जो साइनोवियल जॉइंट है मीन्स के ये फ्रीली मूवमेंट अलाउ करेगा, ठीक है। तो इसका अगर देखा जाए जो हमारे पास बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है तो ये अलाउ करता है मूवमेंट सेवरल डायरेक्शन में, ठीक है। हम सेवरल डायरेक्शन में हम मूवमेंट कर सकते हैं। ये आपको मूवमेंट नज़र आ रही होगी कि कैसे ये कितनी डायरेक्शन में मूवमेंट कर रहा है। और इसको बॉल एंड सॉकेट जॉइंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अंदर एक बोन के जो हेड होता है वो बॉल की तरह और दूसरे का सॉकेट एक कैविटी सी बनी होती है जिसके अंदर वो फिट हो जाता है। और ये देखें, ये आप देख सकते हैं इधर डायग्राम में, ये देखें ये सॉकेट बना हुआ है और ये बॉल सी बनी हुई है जिसके अंदर फिट होकर ये फ्रीली मूवेबल हो सकता है, ठीक है।
अब इसके अंदर क्या होता है कि two pairs of muscles perpendicular to each other, इसके अंदर मसल्स के एटलीस्ट टू पेयर्स होने चाहिए, ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी आ सकता है, जो कि एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो। और ये जो जॉइंट्स हैं ये मैक्सिमम फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये जो जॉइंट्स हैं ये मैक्सिमम फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो फ्लेक्सिबल और मूवेबल जॉइंट्स होते हैं वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स से होते हैं। अगर इनकी एग्जांपल देखी जाए तो
So ball and socket joint के हम एग्जांपल्स देख लेते हैं जल्दी से। सबसे पहले आप मूवमेंट देखें, अपने बॉडी में मूवमेंट देखेंगे, जो सबसे ज़्यादा फ्रीली मूवेबल है वो कौन सा जॉइंट है, शोल्डर जॉइंट, हिप जॉइंट, ठीक है। ये दोनों जो है सेवरल डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। अब ये देखें, इसमें से जो ये वाला है ना, ये हमारा है शोल्डर जॉइंट, ठीक है, ये शोल्डर जॉइंट है। अब ये मैं आपको बताऊँ, ये देखें, ये हमारा क्या है, स्कैप्यूला, ठीक है, ये हमारी स्कैप्यूला बोन है और ये क्या है, ये ह्यूमरस है, ठीक है। तो अगर हमसे पूछा जाए कि जो सब शोल्डर जॉइंट है वो कौन कौन से बोन्स के दरमियान होता है, तो स्कैप्यूला एंड ह्यूमरस के दरमियान। अब ह्यूमरस का कौन सा part, proximal part, proximal part कौन सा होता है, दूर वाला पार्ट, और डिस्टल पार्ट कौन सा होता है, सॉरी सॉरी प्रॉक्सिमल कौन सा होता है, करीब वाला पार्ट, और डिस्टल कौन सा होता है, दूर वाला पार्ट। तो ये प्रॉक्सिमल पार्ट है जो कि स्कैप्यूला के अंदर इसका जो हेड होता है ना, ये देखें इस तरह से जो हेड होता है ये उसके अंदर फिट हो जाता है। और ये देखें इधर ये आपको ना एक डिप्रेशन से नज़र आता है, स्कैप्यूला के अंदर एक सॉकेट बना होना है ना, तो सॉकेट क्या है, इस तरह से एक डिप्रेशन से इसके अंदर बना होगा, ठीक है। तो इस डिप्रेशन को क्या नाम दिया जाता है, इसको कहा जाता है ग्लेनॉइड कैविटी, ठीक है। ये आपने याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्कैप्यूला के दरमियान कौन सी कैविटी होती है जिसके अंदर बॉल एंड सॉकेट जॉइंट बनाता है ह्यूमरस, ग्लेनॉइड कैविटी, ठीक है। अब ये हिप जॉइंट का अगर देख लें तो ये हमारा क्या है, ये हमारी कॉक्सल बोन है, ठीक है, कॉक्सल बोन है, और ये हमारी क्या है, फीमरस है, फीमर है, ठीक है, सॉरी फीमर है। तो इसका ये हेड इसके अंदर लगेगा। और ये देखिए ये डिप्रेशन सी है। और हिप जॉइंट की जो कैविटी है उसका क्या नाम होता है, उसका नाम होता है एसीटेब्यूलम, ठीक है। शोल्डर की ग्लेनॉइड और हिप की एसीटेब्यूलम, ठीक है। ये दो एग्जांपल्स हैं, ये आप मूवमेंट भी देख सकते हैं कैसे हो रही है। अब आगे हम पढ़ते हैं हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट का ये है कि ये मूवमेंट अलाउ करता है सिर्फ टू डायरेक्शन में, जैसे डोर के हिंज लगे होते हैं ना, तो डोर सिर्फ टू डायरेक्शन में ही मूव करता है। ये आप मूवमेंट देख लें, सिर्फ टू डायरेक्शन में मूवमेंट हो रही है, ठीक है। अब प्लेन की अगर बात की जाए तो ये वन प्लेन मूवमेंट होती है, ठीक है। देखिए आप अपना हैंड को अगर करते हैं तो ये सिर्फ ऊपर आ सकता है, ये नीचे नहीं जा सकता, ठीक है। तो ये एक ही प्लेन में मूव कर रहा है ना, इसलिए ये वन प्लेन मूवमेंट है। और इसके अंदर उसके अंदर two pairs of muscles perpendicularly attach होने चाहिए। इसके अंदर एक पेयर ऑफ मसल्स लाजमी वन पेयर ऑफ मसल्स होना चाहिए, जो कि जिस डायरेक्शन में हमारी बोन है उसी डायरेक्शन में वो मसल भी होना चाहिए। जैसे कि ये हमारी बोन है तो मसल भी इसी डायरेक्शन में ऐसे होना चाहिए बोन के पैरेलल, ठीक है। ये इधर लिखा हुआ है, ठीक है।
अब इसके एग्जांपल्स देखें, एल्बो जॉइंट आपकी एक डायरेक्ट टू डायरेक्शन में मूव करती है और वन प्लेन में। नी जॉइंट आपका ये भी टू डायरेक्शन में मूव करता है वन प्लेन में। ये आपको दिखाया गया है ह्यूमरस और अल्ना और रेडियस के साथ ये जॉइंट बनाते हैं। अब देखें ह्यूमरस अपने प्रॉक्सिमल एंड से किसके साथ जॉइंट बनाती है? स्कैपुला के साथ। कौन सा joint? Ball and socket joint. Humerus अपने डिस्टल एंड के साथ किसके साथ जॉइंट बनाती है? रेडियस और अल्ना के साथ। कौन सा जॉइंट बनाते हैं? हिंज जॉइंट, ठीक है। इसी तरह जो हमारा नी जॉइंट है, देखिए जो हमारी फीमर होगी ना वो टीबिया और फिब्यूला के साथ ज्वाइंट बनाएगी डिस्टल एंड के जरिए, कौन सा? हिंज जॉइंट। और प्रॉक्सिमल एंड के साथ किसके साथ बनाया? कॉक्सल के साथ। कौन सा joint? Ball and socket joint, ठीक है। तो ये आपने इस तरह के एमसीक्यूज आ जाते हैं, ये आपने लाजमी याद रखना है। ये आप देखते जाएंगे तो आपको खुद ही ये ईजिली समझ आ जाएगा। प्रॉक्सिमल दूर करीब वाला और डिस्टल दूर वाला, ठीक है। इसी तरह जो हमारा रेडियस और अल्ना है, आगे ये हमारे जो कार्पल्स होते हैं रिस्ट जॉइंट ये बनाते हैं, और ये जॉइंट को क्या कहा जाता है? मल्टी, मल्टी स्टेज जॉइंट, ठीक है। तो अब हम पिवट जॉइंट देख लेते हैं। पिवट जॉइंट कैसा है? Pivot joint rotatory movement allow करता है, नोडेड मूवमेंट, ये की पॉइंट है। नोडेड मूवमेंट क्या है? जैसे आप नहीं के लिए सर हिलाते हैं ना रोटेशन में, यू नोडेड, तो ये जहाँ पर भी आपको ये मूवमेंट नजर आएगी मीन्स कि वो पिवट जॉइंट है, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल एटलस एंड एक्सिस, जो फर्स्ट टू वर्टिब्रा होता है हमारी वर्टिब्रल कॉलम के, उनके दरमियान ये जॉइंट पाया जाता है, ठीक है। आपको मूवमेंट नज़र आ रही होगी इस तरह से। और दूसरा रेडियस और अल्ना के आपस में आप अपना ये जो फोर आर्म है इसको यूं करके रोटेट करें, देखें कैसे ये रोटेटरी मोशन हो रही है, ना वाली मूवमेंट नहीं वाली मूवमेंट हो रही है, तो ये भी कौन सा होगा? पिवट जॉइंट। ये देखें इसके अंदर क्या होता है, ये आपको रेडियस और अल्ना की, अल्ना और रेडियस की आपको ये नज़र आ रही है, ये इनके आपस में कौन सा जॉइंट बना हुआ है, रोटेशन जो प्रोवाइड कर। ये देखें इसके अंदर क्या होता है, एक है उसके अंदर जो सर्कल की तरह ऐसे करके लगा होता है, आपको ये रोटेशन में नज़र आ भी रहा होगा इसी तरह से। तो ये कौन से जॉइंट होते हैं? पिवट जॉइंट होते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट जॉइंट्स थे जो मैंने आप
So here I am gonna share with you a very interesting fact related to these topics. Do you think why your knuckles pop and crack? So here is a very beautiful reason behind this. So what happens when you crack your knuckles? Actually, your finger have synovial joints in which synovial cavity is present, which secrete a synovial fluid. And when you bend your knuckles or bend your joint, actually what happened? Actually, your synovial fluid contain dissolved gases in the form of bubble. So when you bend your joint, uh, synovial fluid expand and these bubble make a very large bubble. And when you bend or, uh, apply pressure, so this bubble pop and you hear a sound. So this is the reason why your knuckles pop.
देखते हैं। So first of all arthritis, आर्थराइटिस, आर्थ, अब देखिए लफ्ज़ों को आप तोड़ा करें। आर्थ किससे रिलेटेड मैंने आपको बताया था, जॉइंट से रिलेटेड है। जहाँ पर भी आर्थ का मतलब आएगा इसका मतलब होगा कि वो जॉइंट से रिलेटेड है। सो आर्थराइटिस क्या है, inflammation and degeneration of joints. Joints की इन्फ्लेमेशन हो जाना, सूज जाना, इन्फ्लेमेशन हो जाना या फिर डीजनरेशन भी हो सकती है जॉइंट्स की। इसके अंदर क्या होता है, पेन, इसके अगर इफेक्ट देखें तो पेन होता है, स्टिफनेस हो जाती है और जॉइंट्स की इन्फ्लेमेशन हो जाती है, ठीक है। अब अगर अब आर्थराइटिस की टाइप्स की बात कर लें तो इसकी थ्री मेन टाइप्स हैं। ये देखें ऑस्टियोआर्थराइटिस, ठीक है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, गाउटी आर्थराइटिस। अब ऑस्टियोआर्थराइटिस की ये एक है कि ये सबसे ज़्यादा most common type of arthritis है, most common type of arthritis, ठीक है, मोस्ट कॉमन टाइप है। और ये ज़्यादातर एजिड में होते हैं, जो एजिड हो जाते हैं उनमें ज़्यादातर ये आर्थराइटिस होता है, ठीक है। तो इस आर्थराइटिस में क्या होता है कि जो आपकी जो कार्टिलेज, जैसे ये टू बोन्स है ना, तो इनके जो मैंने आपको बताया आर्टिकुलर कार्टिलेज होता है, तो ये इससे अफेक्टेड होता है। जब ये कार्टिलेज या तो ड-, वो डिजनरेट होना शुरू हो जाता है, ठीक है, या डिजॉल्व होना शुरू हो जाता है, जिस वजह से जो आर्थराइटिस होता है वो क्या कहलाता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस। इसके अंदर क्या होता है कि बोन्स जो है फ्यूज्ड हो जाती हैं और इमूवेबल हो जाती हैं, या फिर इधर पेन बहुत ज़्यादा होती है और स्टिफनेस हो जाती है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस। अब हम इसकी बात कर लेते हैं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस जो है ना एक तरह की इम्यून डिजीज़ है, ठीक है, auto immune disease. Auto immune disease क्या होती है, जिसके अंदर हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो हमारी बॉडी के अगेंस्ट ही लड़ाई शुरू कर दे, ठीक है। तो ये ऑटो इम्यून डिजीज़ है, ये आपने याद रखना है। इसके अंदर क्या होता है, एंड इसके अंदर जो हमारी जैसे कि ये जो साइनोवियल मेम्ब्रेन्स जो होती है ना उस पर ये इफेक्ट करता है, और ये साइनोवियल मेम्ब्रेन क्या हो जाती है, इन्फ्लेम्ड, ये साइनोवियल मेम्ब्रेन सूज जाती है, इनके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जिसकी वजह से ये आर्थराइटिस होता है, ठीक है। ऑस्टियोआर्थराइटिस एजिड में होता है और इसकी मोस्ट कॉमन है, और उसके अंदर क्या ज़्यादातर इफेक्ट होता है, जो कार्टिलेज होता है वो डिजनरेट या फिर डिफ्यूज डिजॉल्व होना शुरू हो जाता है। रूमेटॉइड ऑटो इम्यून डिजीज है और इसके अंदर जो ये साइनोवियल मेम्ब्रेन होती है ना ये इन्फ्लेम्ड हो जाती है, सूज जाती है, जिसकी वजह से बहुत ही पेन होती है, ठीक है। गाउटी आर्थराइटिस ये क्या होता है, यूरिक एसिड की डिपोजिशन की वजह से होता है। यूरिक एसिड जो होता है ना, यूरिक एसिड वो, अ, जमा शु-, होना शुरू हो जाता है जॉइंट्स में, जॉइंट्स में एक्यूमुलेशन होने लग जाती है किसकी, यूरिक एसिड की, ठीक है। और ये ज़्यादातर कौन से जॉइंट्स को अफेक्ट करता है, जो हमारे टोज़ है ना, जो हमारे पाँव के जो टोज़ हैं, बिग टोज़, उनको ये अफेक्ट करता है और ज़्यादातर इन टोज़ में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, ठीक है। तो ये गाउटी आर्थराइटिस यूरिक एसिड की एक्यूमुलेशन की वजह से, rheumatoid arthritis auto immune disease है जो कि साइनोवियल मेम्ब्रेन को हिट करती है, मीन्स कि उनकी इन्फ्लेमेशन होती है। और ऑस्टियोआर्थराइटिस जो हमारे कार्टिलेज होते हैं लॉन्ग बोन्स के एंड पर, उनको, उनको, अ, इफेक्ट करती है, डिजॉल्व और डिजनरेट करती है, जिसकी वजह से ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं डिस्क स्लिप पे।
So what is disc? Intervertebral disc क्या होती है, ठीक है, ये मैंने आपको पहले बताया है कि जो हमारे ये टू वर्टिब्रा होते हैं इनके दरमियान जो ये कार्टिलेज का पैड होता है इसको कहा जाता है इंटरवर्टिब्रल डिस्क। और इनका काम क्या है कि ये एक कुशन लाइक पैड होते हैं जो कि हमें ज़्यादातर हमारे, हमें हमारे जो वर्टिब्रल कॉलम है उसको प्रोटेक्ट करता है उस, और ये disc as a shock absorber की तरह काम करते हैं। मीन्स के हमारे जो वर्टिब्रल कॉलम स्पाइनल कॉर्ड है उसको महफूज रखता है, किन किन से अ, कोई अ, झटके ना लगे और इन चीज़ों से हमारे उसको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। अब डिस्क स्लिप को और क्या कहा जाता है, तो डिस्क स्लिप को हर्निएशन भी कहा जाता है। डिस्क कैसे स्लिप होती है ये आपको नज़र आ रहा होगा स्ट्रक्चर, ये देखें ये हमारे स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है, और ये हमारे जो स्पाइनल कॉर्ड ये गुजर रहा है यूँ, ये आपको क्रॉस सेक्शन एरिया दिखाया गया है कट करके, ठीक है। तो दो जो वर्टिब्रा है उसके दरमियान अब ये जो कार्टिलेज का डिस्क है, अब इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। ये जो आउटर होता है ना इसको कहा जाता है एनुलस, फाइब्रस, फाइब्रस एनुलस इसको कहा जाता है। और जो इनर ये जो होता है ना सेमी फ्लूइड, अच्छा मैं आपको बताऊँ, ये देखें ये जो आउटर है ना ये आपको कितना रिजिड सा नज़र आ रहा है, ये थोड़ा हार्ड सा होता है, आउटर कवरिंग हार्ड होती है, इसका नाम होता है फाइब्रस, फाइब्रोसिस एनुलस, ठीक है, ये इसका नाम होता है। और जो इनर होता है ना, ये इनर पिंक कलर से जो आपको, इसको कहा जाता है न्यूक्लियस पल्पोसिस, और ये सेमी फ्लूइड होता है, ठीक है, ये एक फ्लूइड सा होता है। और ये हमारे जो वर्टिब्रल कॉलम जो हमारे डिस्क है उनको इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है, इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है कौन, ये न्यूक्लियस पल्पोस, पल्पोसस, ठीक है, सेमी फ्लूइड जो होता है। और जो हमारी ये आउटर है फाइब्रस एनुलस होती है, ये आउटर हार्ड कवरिंग होती है, ठीक है। और इसका काम क्या होता है कि ये जो हमारी टू वर्टिब्रा है उनको आपस में होल्ड पकड़े रखता है, ठीक है, हर वर्टिब्रा को ये पकड़े रखता है। इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, अच्छा अब ये डिस्क स्लिप होती कैसे है, या आप कभी आप वॉक कर रहे हैं या आपके जो न्यूट्रिशन है माल न्यूट्रिशन है, आप अच्छी खुराक नहीं खा रहे हैं, ठीक है, उसके अलावा अगर आप जो है कभी आपको कोई झटका लग गया, कोई आपने कोई वेट उठा लिया, तो ये क्या होता है कि ये जो न्यूक्लियस पल्पोसिस होता है ना, मैं आपको ये इधर दिखाती हूँ, ये जो फाइब्रस कार्टिलेज होता है ना, फाइब्रो कार्टिलेज, ये यहाँ से क्या हो जाता है, डिजॉल्व होना शुरू हो जाता है, और ये जो न्यूक्लियस पल्पोसिस होता है ये यहाँ से बाहर प्रोट्यूज, प्रोट्रूज करने लग जाता है, मतलब कि बाहर इजेक्ट होने लग जाता है, और ये इस तरह से बाहर इस तरह से लाइन बन जाती है, जिसकी वजह से जो हमारा ये जो है नीडल लाइक से स्ट्रक्चर बना देते हैं जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड को हिट करते रहते हैं, ठीक है। ये एक नीडल से स्ट्रक्चर बन जाता है, यहाँ से जो फाइब्रो कार्टिलेज होता है ना वो डिजॉल्व हो जाता है और ब्रोक हो जाता है, जिसकी वजह से ये न्यूक्लियस पल्पोस बाहर आ जाता है और ये हार्ड सी नीडल लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है जो कि हमारे स्पाइनल कॉर्ड को हिट करता रहता है, जिससे बहुत शदीद और सीवियर पेन, पेन होती है, ठीक है, सीवियर पेन होती है। इसका ट्रीटमेंट क्या है, बेड रेस्ट, पेन किलर्स, और या फिर अगर पेन किलर से भी ये ठीक ना हो रहा हो तो फिर इसको सर्जिकली रिमूव करना पड़ता है, ठीक है। सो ये डिस्क स्लिप और ये है।
अब हम थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं, प्रैक्टिस टाइम। अब आपने ये एमसीक्यूज आप प्रैक्टिस करें और आप इनके आंसर कमेंट सेक्शन में लाजमी लिखिएगा। Fibrous cartilage is present in which of the following? Intercalated disc, larynx, air, intervertebral disc. तो हमने पढ़ा है कि फाइब्रस कार्टिलेज कहाँ प्रेजेंट होता है? फाइब्रस कार्टिलेज प्रेजेंट होता है इंटरवर्टिब्रल डिस्क में। अच्छा, लेरिंक्स में कौन सा कार्टिलेज प्रेजेंट होता है? लेरिंक्स में हमने पढ़ा है कि लेरिंक्स में प्रेजेंट होता है हाइलिन कार्टिलेज, ठीक है। एयर में कौन सा कार्टिलेज प्रेजेंट होता है? इलास्टिक कार्टिलेज। और इंटरकलेटेड डिस्क क्या है? इंटरकलेटेड डिस्क हमारे जो कार्डियक मसल्स होते हैं उसके अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। देखिए अब ये जो लफ्ज़ है ना इंटरकलेटेड डिस्क, ये इस एमसीक्यूज में आई कैचर का काम कर रहा है। अगर कुछ स्टूडेंट बहुत जल्दी में होंगे तो वो इंटर पढ़ के इसको डायरेक्ट टिक लगा देंगे, लेकिन आपने पहले चारों ऑप्शंस पढ़ने हैं। काफ़ी क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें कुछ आई कैचर दिए होते हैं जो कि आपको अट्रैक्ट करते हैं और आप उनको टिक कर देते हैं, ठीक है। सो ये इजी सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है which is the most rigid type of connective tissue. बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको पता है कि बोन जो है सबसे ज़्यादा rigid type of connective tissue है। और अगर हम सॉफ्ट का पूछें कि बोन की निस्बत सॉफ्ट कौन सा होता है तो वो कौन सा होगा फिर कार्टिलेज, ठीक है। नेक्स्ट है bone perform all this function except. अच्छा अब आप ये पढ़ें, heat production, mineral homeostasis, movement, blood cell production. Mineral homeostasis ये तो हमने पढ़ा है कि बोन्स मिनरल होम्योस्टेसिस करते हैं, मूवमेंट में भी मदद करती हैं, ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी होता है। ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन में होती है। हीट प्रोडक्शन हमने बोन्स के लिए नहीं पढ़ा, तो फिर ये हीट प्रोडक्शन किसका काम होता है? ये हीट प्रोडक्शन हमारे मसल्स का काम होता है। हमारे जो मसल्स हैं वो हीट प्रोड्यूस करते हैं। कैसे प्रोड्यूस करते हैं ये हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। The bones which make ankle joints are called. अच्छा, वो जॉइंट्स जो कि हमारे एंकल जॉइंट को बनाने वाली बोन्स क्या कहलाती हैं? Carpals, tarsals, metatarsals, metacarpals. Tarsals, ठीक है। कार्पल्स कौन से जॉइंट होते हैं जो कि हमारे रिस्ट बनाते हैं, ठीक है, रिस्ट को बनाते हैं कार्पल्स, और टॉर्सल्स बनाते हैं हमारे एंकल जॉइंट को। मेटाटार्सल्स जो टॉर्सल से आगे होते हैं, मेटाकार्पल्स जो कि रिस्ट से आगे जो हमारे पाम का स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट है which one of the following cover end of the long bone at joint. ये मैं आपको बता चुकी हूँ, वो कौन सा जॉइंट है जो कि हमारे लॉन्ग बोन्स के एंड्स को कवर करता है? आर्टिकुलर जॉइंट, ठीक है। और ये आर्टिकुलर जॉइंट होता क्या है? हाइलन का आर्टिकुलर कार्टिलेज। और यह होता क्या है? ये होता है हाइलन कार्टिलेज, ठीक है, उसका नाम है। Pick up the most common type of osteoarthritis, ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। Osteoarthritis most common type of arthritis है। The distal end of femur make which type of the joint. ये हमारी बोन है, समझे फीमर है, ठीक है। अब जो इसका ये पार्ट है इसको कहा जाता है प्रॉक्सिमल, और जो ये पार्ट है इसको कहा जाता है डिस्टल, ठीक है। अगर ये हम लंबाई में देख रहे हैं कि ये हमारे हेड से नीचे पाँव की तरफ, ठीक है, तो ये ऊपर वाला जो यहाँ पे हमारी कॉक्सल बोन है उसके साथ जॉइंट बनाएगा, और ये हमारे टिबिया और फिब्यूला के साथ जॉइंट बनाएगा। डिस्टल एंड अब किससे बना रहे हैं? टिबिया और फिब्यूला से। और कौन सा जॉइंट होता है मैंने आपको बताया, यहाँ पर कौन सा जॉइंट बनेगा? नी जॉइंट। और नी जॉइंट कौन सा जॉइंट होता है? Hinge joint. अगर ये प्रॉक्सिमल का पूछते हैं तो फिर आप कौन सा कहते हैं? बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, ठीक है। फिर आपने ये कहना था क्योंकि प्रॉक्सिमल एंड फीमर का कौन सा बनाता है? बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। और किस बोन के साथ बनाता है?
कॉक्सल बोन के साथ। ये सारे एमसीक्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है और ये ऐसे एमसीक्यूज आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट मूव करते हैं। The articulation of atlas first vertebra facilitate. अच्छा, आर्टिकुलेशन का क्या मतलब है? ज्वाइंट की बात हो रही है, ठीक है। तो एटलस जो कि फर्स्ट वर्टिब्रा है वो कौन सा ज्वाइंट फैसिलिटेट, यानी कि किस तरह की जो एटलस का जो ज्वाइंट बनता है उससे किस तरह की मोशन हमें मिलती है, rotatory motion, sideway motion, sliding या वन वे। तो एटलस और एक्सिस आपस में कौन सा वो बनाते हैं ज्वाइंट? पिवट ज्वाइंट। तो हमें कौन सी मोशन मिलेगी? Rotatory motion. Which fibrocartilage made the intervertebral disc. अच्छा, तो इसका है कि कौन सा कार्टिलेज जो है हमारे इंटरवर्टिब्रल डिस्क बनाता है, nucleus pulposus, annulus fibrosus, pubic symphysis या फिर नन ऑफ these. तो एनुलस फाइब्रोसस होता है जो कि हमारा ये आउटर जो कार्टिलेज होता है उसका क्या नाम होता है? एनुलस फाइब्रोसस। और इसके इनर जो, अ, सेमी लिक्विड मटेरियल प्रेजेंट होता है उसका क्या नाम होता है? न्यूक्लियस पल्पोसस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा एनुलस फाइब्रोसिस। नेक्स्ट है the proximal end of radius, radius and ulna make joint with. अच्छा, अब इधर हमसे क्या पूछा गया है? ये हमने बना लिया अल्ना और ये हमने, और इधर एक हमने बना ली रेडियस, ठीक है। अब इनका प्रॉक्सिमल एंड कौन सा ज्वाइंट बनाता है? Ball and socket, sorry sorry इसका जो, अ, प्रॉक्सिमल एंड होता है वो कौन सा ज्वाइंट बनाता है? हिंज ज्वाइंट। और किसके साथ बनाता है? हमारी ह्यूमरस के साथ, ठीक है। तो इसका क्या होना है? ह्यूमरस होना है, ठीक है। अच्छा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है metabolic arthritis is commonly called. अच्छा, तो ये देखें मेटाबॉलिक आर्थराइटिस मीन्स कि जिसमें मेटाबॉलिक वेस्टेज या मेटाबॉलिज्म से कुछ रिलेशन होगा। तो ओस्टियोआर्थराइटिस को अगर हमने देखा कि एजिड में होता है और ज़्यादातर जो कार्टिलेज होता है ना उसके अंदर जो लॉन्ग बोन्स के एंड पे वो मुतासर होते हैं। Rheumatoid arthritis auto immune disease है जिसके अंदर हमारा जो साइनोवियल मेम्ब्रेन है वो उनकी इन्फ्लेमेशन होती है। गाउटी आर्थराइटिस यूरिक एसिड की डिपोजिशन एक्यूमुलेशन से होता है और यूरिक एसिड क्या होता है? मेटाबॉलिक वेस्ट है ये। तो मेटाबॉलिक वेस्ट की जो एक्यूमुलेशन से होता है ये आर्थराइटिस, तो इसी वजह से मेटाबॉलिक आर्थराइटिस कौन सा होगा? गाउटी आर्थराइटिस, ठीक है। नेक्स्ट है ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस क्या होता है? ये एस्ट्रोजन की कमी से जो हमारी जो बोन्स हैं वो पोरस होने लग जाती है, ठीक है, पोरस हो जाती है हमारी बोन्स, ठीक है। और ये भी ज़्यादातर फी-, एजिड फीमेल में होता है, ठीक है, पोरस हो जाती है हमारी बोन और ये फीमेल एजिड, एजिड फीमेल में होता है। इसको हम नेक्स्ट जब हम हार्मोनल चैप्टर पढ़ेंगे हार्मोन्स का, उसके अंदर हम ऑस्टियोपोरोसिस को डिस्कस करेंगे। So thank you for watching this lecture. अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और इस लेक्चर को आगे दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें ताकि उनका भी फ़ायदा, और कमेंट में आप फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपको लेक्चर कैसा लगा। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।